हेलो एवरीवन, सो हमने पिछले लेक्चर में क्वेश्चन नंबर इलेवन तक कर लिया था, तो आज हम क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देखेंगे। तो चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व करते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व क्या है? Y is equal to sine inverse one minus x square upon one plus x square. तो देखिए ये फॉर्मूला बन रहा है, ऐसा लग रहा है कुछ वन माइनस एक कोस टू थीटा का फॉर्मूला होता है one minus tan square theta upon one plus tan square theta. तो अब यहाँ पे हम x की जगह टेन थीटा लिख देंगे। तो देखिए y square y equal to sine inverse one minus tan square theta upon one plus tan square theta. तो ये क्या हो गया, y square y equal to sine inverse cos two theta. अब देखिए कोस टू थीटा को हम ऐसे भी तो लिख सकते हैं, sine pi by two minus two theta, यानी कि साइन नब्बे माइनस थीटा क्या होता है, कोस थीटा। तो यहाँ पे टू थीटा है तो यहाँ पे कोस टू थीटा हो जाएगा। और देखिए थीटा का मान क्या आएगा यहाँ से, ये टेन इधर चला गया, चला जाएगा तो टेन इनवर्स एक्स, ठीक है। तो चलिए साइन से साइन कैंसिल हो गया, तो यहाँ पे क्या बचा, y equal to pi by two minus two theta, theta की वैल्यू रख दो tan inverse two tan inverse x. तो अब हम इसका अवकलन करेंगे तो क्या होगा, d y by d x equal to ये तो जीरो हो जाएगा, minus two upon tan inverse x का डी बाई डी एक्स क्या होता है, one upon one plus x square. ये आपको फॉर्मूला याद कर, करने हैं, मैं आपको डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दे दूंगा, तो वहाँ से डाउनलोड कर लेना, ठीक है। Two upon one plus x square, तो d y by d x क्या हो गया, minus two upon one plus x square, इसका आंसर हो गया। तो चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, वो भी बिल्कुल इसके जैसा ही है।
Question number thirteen, question number तेरह equal to y y equal to cos inverse two x upon one plus x square. और ये लाइक किसके बीच में करता है, इससे कोई मतलब नहीं है हमें। अगर ये पाई बाई टू ऐसे कुछ देता तो फिर भी देखते। तो चलिए ये देखिए काय का फॉर्मूला बन रहा है, आपको पता है साइन तो थीटा का फॉर्मूला क्या होता है, two tan theta upon one plus tan square theta. तो देखिए यहाँ पे यही फॉर्मूला बन रहा है, बस हमें x की जगह क्या पुट करना है, टेन थीटा। ठीक है, चलिए करते हैं y square cos inverse two tan theta one plus tan square theta, y बराबर cos inverse sine two theta. तो देखिए अब हम इसे कैसे लिख सकते हैं, cos inverse cos pi by two minus two theta, cos नब्बे माइनस थीटा साइन थीटा। तो कोस से कोस कट गया। चलिए इसे मैं यहाँ से यहाँ पे दिखा देता हूँ आपको। तो y equal to क्या हो गया, pi by two minus two theta. तो देखिए थीटा की वैल्यू क्या है, टेन इनवर्स एक्स। तो चलिए पुट कर देते हैं pi by two minus two tan inverse x. तो देखिए d y by d x करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, जीरो माइनस टू, और इसका मैंने बताया था अवकलन क्या होता है, one plus x square. D y by d x क्या हो गया, minus two upon one plus x square, इसका आंसर हो गया। तो चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए question number fourteen, question number चौदह, क्वेश्चन नंबर चौदह क्या है, y बराबर sine inverse Two x one minus x square. तो इसमें देखिए यहाँ पे भी कुछ फॉर्मूला बन रहा है। अगर हम यहाँ पे साइन थीटा रख दें तो क्या हो जाएगा, देखिए टू साइन थीटा और ये क्वेश्चन में one minus sine square theta क्या होता है, कोस स्क्वायर थीटा। तो ये रूट स्क्वायर से कट हो जाएगा तो क्या हो जाएगा, two sine theta into cos theta, ठीक है। तो चलिए एक्स is equal to हम साइन थीटा रख देते हैं, तो थीटा बराबर क्या हो जाएगा, साइन इनवर्स एक्स, ठीक है। चलिए y equal to sine inverse two sine theta cos में one minus sine square theta, y is equal to sine inverse two sine theta और ये क्या हो जाएगा, कोस स्क्वायर थीटा। तो देखिए स्क्वायर से ये रूट कैंसिल हो जाएगा, तो y इक्वल टू क्या हो जाएगा, sine inverse two sine theta into cos theta. तो y इक्वल टू क्या हो जाएगा, ये फॉर्मूला का आएगा बन गया साइन टू थीटा का, तो साइन टू थीटा साइन से साइन कैंसिल हो जाएगा, तो y इक्वल टू क्या हुआ, टू थीटा। अब थीटा की वैल्यू क्या थी, साइन इनवर्स एक्स, तो टू साइन इनवर्स एक्स। तो साइन इनवर्स एक्स का डी बाई डी एक्स क्या होता है, one upon under root one minus x square, ठीक है। तो चलिए मैंने बताया कि मैं आपको ये सारे फॉर्मूले का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से जाके डाउनलोड कर लेना, ठीक है। तो two upon under root one minus x square इसका आंसर हो गया। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा, question number fifteen, question number पंद्रह, वाई बराबर sec inverse one upon two x square minus one. तो देखिए नीचे, नीचे कुछ फॉर्मूला बन रहा है, अगर हम यहाँ पे कोस थीटा रख दें तो two, two cos theta square minus one यानी कि कोस टू थीटा का फॉर्मूला बन रहा है, क्या होता है two cos square theta minus one. तो चलिए थीटा की एक्स की जगह कोस थीटा रख देते हैं, Y बराबर sec inverse one upon two cos square theta minus one. तो देखिए y equal to sec inverse one upon ये क्या हो गया कोस टू थीटा। तो y equal to sec inverse ये ऊपर जाके सेक टू थीटा, तो y बराबर sec inverse sec two theta हो गया, सेक से sec cancel, y equal to two theta. Theta की वैल्यू क्या थी cos inverse x, y equal to two cos inverse x, cos inverse x. देखिए वीडियो थोड़ा कट रहा था। D by d x cos inverse x क्या होता है minus one upon under root one minus x square. तो ये क्या हो गया y is equal to two into minus one upon under root one minus x square, ये d y by d x हो जाएगा क्योंकि मैंने हमने इसका भी डेरिवेटिव कर दिया। D y by d x is equal to minus two upon under root one minus x square, ये इसका आंसर हो गया। देखिए पिछले वाले क्वेश्चन में भी तो हमने ऐसे ही नहीं कर दिया। देखिए ये यहाँ पे d y by d x हो जाएगा। ठीक है, thank you for watching me. So अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब और हमारे वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें। Thank you.